हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आरब और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Job Detector में। दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है आपका झारखंड के तरफ से। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के धनबाद जिला की तरफ से लगभग चौदह सौ पोस्टों पर यहाँ पे होमगार्ड के वैकेंसी आया हुआ है। डिटेल बात करेंगे कौन कौन से स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्या होगा आप लोग का क्वालिफिकेशन और क्या होगा आपका एज लिमिट, क्या क्या सिलेक्शन प्रोसेस है और क्या कुछ आपको आगे करना है, कहाँ से आपको फॉर्म फिलअप करना है, ए टू जेड डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर और डिटेल से जानते हैं। उससे पहले इसी तरह का आगे भी जॉब अपडेट पाना चाहते हो झारखंड से रिलेटेड या सेंट्रल गवर्नमेंट हो या कोई भी जॉब अपडेट पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको हमेशा इसी तरह का job update time to time मिलता रहेगा। देख सकते हो ये रहा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि धनबाद जिला से आया हुआ है। झारखंड में होमगार्ड के पोस्ट पर वैकेंसी को निकाला गया है। यहाँ पे डिटेल पूरे तरह से हिंदी पे लिखा हुआ है, बट जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। देख सकते हो यहाँ पे धनबाद जिला से यहाँ पे गृह रक्षक बोले तो होम गार्ड के पोस्टों पर वैकेंसी को लाया गया है। यहाँ पे दो वैकेंसी रखा गया है जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। किस तरह से करना है, कहाँ से आपको आवेदन करना है, कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, मैं इसके बारे में डिटेल यहाँ पे बात करने वाला हूँ। ठीक है, देखिए आइए बात करते हैं पोस्टों के बारे में सीधे। तो देख सकते हो यहाँ पे दो पोस्टों पर वैकेंसी आया हुआ। पहला है आप लोगों का ग्रामीण, जो आप लोगों का विलेज होता है ना, ग्रामीण गृह रक्षक यानी ग्रामीण होम गार्ड के पोस्ट पर वैकेंसी आया हुआ। देख सकते हो अलग अलग जगह के लिए अलग अलग यहाँ पे वैकेंसी को रखा गया है। यहाँ पे जैसे धनबाद की बात करें तो धनबाद में देख सकते हो टोटल 58 पोस्ट पर वैकेंसी है, जिसमें पुरुष के लिए 29, महिलाओं के लिए 29, लगभग हर एक जितना भी वैकेंसी है 50% आप लोग का बॉयज़ के लिए, पुरुष के लिए और 50% यहाँ पे महिलाओं के लिए रखा गया है। यानी दोनों को बराबर बराबर यहाँ पे मौका दिया गया है। उसी तरह बलियापुर दूसरे नंबर पे जहाँ पे 26 26 टोटल 52 पोस्ट है। तो चाची में आप देख सकते हो 28 28 टोटल छप्पन पोस्ट पर वैकेंसी है। उसी तरह बागमार में भी चौदह चौदह पोस्ट पर वैकेंसी रखा गया, टोटल अट्ठाईस पोस्ट है। इसी तरह करके यहाँ पे कुल पोस्टों की यहाँ पे बात करी जाए तो देख सकते हो टोटल छः सौ अड़तीस पोस्टों पर यहाँ पे वैकेंसी को निकाला गया है, जिसमें आप लोग का पुरुष के लिए तीन सौ उन्नीस और महिलाओं के लिए तीन सौ उन्नीस पोस्टों पर रखा गया है। वहीं बात करते हैं अब दूसरे नंबर का जो वैकेंसी रखा गया वो आप लोग का शहरी के लिए। ठीक है, आप जैसे पहले ग्रामीण होमगार्ड का वैकेंसी था, उसी तरह यहाँ पे शहरी यानी सिटी के लिए होमगार्ड के पोस्टों पर वैकेंसी को लाया लाया गया है, जिसमें आप लोगों को पहला पोस्ट देखने को मिलेगा नगर निगम धनबाद का, जिसमें टोटल सबसे ज़्यादा वैकेंसी रखा गया है आठ सौ दो वैकेंसी को रखा गया है। कितना तो आठ सौ दो वैकेंसी यहाँ पे रखा गया है, जिसमें पुरुष के लिए यहाँ पे चार सौ एक, महिलाओं के लिए चार सौ एक वैकेंसी है। उसके बाद नगर परिषद चिरकुंडा में अड़तीस वैकेंसी को रखा गया है। टोटल यहाँ पे बात की जाए कुल यहाँ पे टोटल वैकेंसी तो आठ सौ चालीस वैकेंसी को लाया गया। दोनों को यदि मिला दिया जाए यहाँ पे लगभग चौदह सौ के करीब यहाँ पे वैकेंसी हो जाता है, उससे ज़्यादा ही आप लोग यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल रहा है।
चलिए अब बात करते हैं, देखिए मैंने आपको क्या बताया कि दोनों ही जगह का जो भी वैकेंसी है उसमें दोनों को मौका दिया गया, पचास पचास प्रतिशत दोनों के लिए पोस्ट रखा गया है। पचास प्रतिशत यहाँ पे महिलाओं के लिए, पचास प्रतिशत पुरुषों के लिए रखा गया है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे इसको आ, आवेदन किस तरह करना है। तो आवेदन आपको ऑनलाइन के माध्यम से इसको आवेदन करना है। कहाँ पे अभी आवेदन करना है वो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और देख सकते हो यहाँ पे एज लिमिट की बात करते हैं कि एज लिमिट आप लोगों का क्या होना चाहिए, जो कि काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे एज लिमिट दे के रखा हुआ है। आप लोग का 19 साल से 40 साल के बीच होना चाहिए, यानी अच्छी खासी एज में छूट दी गई है। एज काउंट होगा आप लोग का एक एक दो हज़ार तेईस से, ठीक है। और देख सकते हो ऑनलाइन आवेदन यहाँ से आप लोग कर सकते हो। अभी डिटेल बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में, ठीक है। क्वालिफिकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे जो ग्रामीण गृह रक्षक है वो सिर्फ दसवीं पास, ठीक है, यानी सेवेंथ क्लास भी पास है ना, सातवीं पास है तो फिर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। सेवेंथ क्लास पास है ना तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जितने भी बेरोज़गार, मतलब जिनका लगभग अड़तीस चालीस या तीस पैंतीस साल हो गया, वो लोग आराम से इसको अप्लाई कर सकते हैं। प्लस सातवीं क्लास से भी यदि आप लोग अधिक है तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। किसके लिए? तो ग्रामीण गृह रक्षक यानी ग्रामीण होमगार्ड के लिए। और वहीं शहरी की बात करें, जो यहाँ पे दो वैकेंसी लाई है ना, शहरी गृह रक्षक की बात करें तो न्यूनतम आपके पास टेंथ होना चाहिए। टेंथ पास हो तो आराम से आप अप्लाई कर सकते हो शहरी गृह रक्षक के लिए। साथ ही साथ बात करते हैं कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में, जो कि दोनों के लिए है, चाहे ग्रामीण हो चाहे शहरी हो। जैसे पुरुष के लिए 162 सेंटीमीटर और एस सी एस टी के लिए 157 रखा गया है, महिलाओं के लिए 148 रखा गया है। और चेस्ट की बात करें सिर्फ पुरुष के लिए 79 सेंटीमीटर और एस सी एस टी के लिए 76 रखा गया है। देखिए आगे बात करें तो यहाँ पे एक तकनीकी दक्षता भी आपके पास होना चाहिए, यानी यदि आप शहरी के लिए अप्लाई कर रहे हो ना, शहरी होमगार्ड के लिए यदि आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपके पास कुछ टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए। किसी चीज़ का आप लोगों का नॉलेज होना चाहिए। यहाँ पे पूरा एग्जांपल देके रखा हुआ है, चिकित्सक हो गया, अभियंता हो गया, ठीक है, प्राध्यापक हो गया, नर्स हो गया, कंप्यूटर हो गया, ऑपरेटर हो गया, डंकक हो गया, चालक हो गया, रसोई हो गया, बढ़ई हो गया, मोची, धोबी, नाई, बिजली मिस्त्री, माली, प्लम्बर आदि, ये सब का नॉलेज आपके पास होना चाहिए यदि आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो तो शहरी के लिए यदि आप अप्लाई करो। बाकी ग्रामीण के लिए सिर्फ सातवीं सातवीं सेवेंथ क्लास पास हो तो आराम से आप अप्लाई कर सकते हो। चयन प्रक्रिया की बात करें तो देख सकते हो चयन प्रक्रिया यहाँ पे गृह विभाग झारखंड सरकार रांची के अधिसूचना संख्या इतना इतना के तहत चयन समिति द्वारा निर्धारित चयन प्रक्रिया के अंतर्गत निम्नलिखित जांच परीक्षा ली जाएगी। यानी आप लोग का यहाँ पे परीक्षा होने वाला है, उसके बाद ही आप लोग का यहाँ पे होने वाला है सिलेक्शन। और शारीरिक जांच भी होगा, जैसे शारीरिक परीक्षा होगा, जैसे कि एक मील का दौड़ है, ऊंची कूद है, लंबी कूद है, शॉर्ट पुल ये इसमें शामिल है, जिसमें आप लोगों का कुछ कुछ पॉइंट दिया जाएगा। जैसे दौड़ एक मील यदि आप पाँच मिनट पहले कर लेते हो तो बीस नंबर मिलेगा। पाँच से छः मिनट तक यदि समय लेते हो तो दस अंक मिलेगा। छः मिनट से अधिक समय लेने वालों को यहाँ पे फेल माना जाएगा। उसी तरह यहाँ पे महिलाओं के लिए भी लिखा हुआ है, तो आप डिटेल पढ़ लेना, इसका आपको पीडीएफ Telegram में मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे ऊंची कूद लंबी कूद के बारे में भी डिटेल से दे के रखा हुआ है, तो ये सब आप डिटेल से पढ़ लेना। एग्ज़ाम भी आप लोगों का होगा, हिंदी का एग्ज़ाम होगा, जिसमें शारीरिक जांच में परीक्षा में सफल जो भी हो जाएंगे फिजिकल स्टैंडर्ड में पास, उन्हीं का यहाँ पे हिंदी लेखन क्षमता की परीक्षा में शामिल होना पड़ेगा, जिसमें ग्रामीण गृह शिक्षक के लिए सातवीं कक्षा तथा शहरी गृह रक्षकों के लिए दसवीं कक्षा के स्तर पर एग्ज़ाम आप लोग का लिया जाएगा। एक सौ नंबर का होगा, तीस मार्क्स में आप लोग का यहाँ पे पास मांगा जाएगा, ठीक है। यदि आप एक सौ में से तीस नंबर ले आते हो तो आपको यहाँ पे पास माना जाएगा। उसके बाद आप लोग का तक, तकनीकी एग्ज़ाम होगा, जिसमें जिसमें आप लोग का टोटल एक सौ नंबर का एग्ज़ाम होगा, तीस नंबर लाने पर आप पास हो जाएगा। ये सिर्फ आप लोग का शहरी, शहरी लोगों के लिए होगा, जो शहरी होमगार्ड के लिए अप्लाई करने वाले हैं। यहाँ से करना तो देख सकते हो आप, यहाँ से लिखा हुआ है कि आप आवेदन कैसे करें। तो यहाँ पे आप धनबाद के एन आई सी धनबाद के द्वारा आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे जो पोर्टल दे के रखा हुआ मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ, तो वहीं से आप अप्लाई कर रहे हैं ना, बाकी किस कहीं से आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। दिनांक इक्कीस दो दो हज़ार तेईस से सत्रह तीन दो हज़ार तेईस तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। यदि आप ऑफलाइन बाय पोस्ट यदि आप अप्लाई करोगे तो वहाँ पे स्वीकार नहीं किया जाएगा, आपको ऑनलाइन माध्यम से ही इसको अप्लाई करना होगा। तो देख सकते हो ये रहा इसका लिंक, यहीं से आपको अप्लाई करना है। मैंने आपको डिटेल नोटिफिकेशन बता दिया और यहाँ से करना है आपको अप्लाई। इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप आराम से जाके अप्लाई कर सकते हो। डाउट है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। अप्लाई वाला या यदि डिटेल वाला वीडियो चाहते हो तो नीचे कमेंट कर देना, मैं लेके आ जाऊंगा। तो मिलते हैं इसी तरह की एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।